यह गाओं के भतिजा हमरा नितेश आया है गुपता धाम ए भईया काई काई ना करो विडियो बना रहा है तो यह हमरा भतिजा जो है आया हुआ है गुपतेश्वर धाम महा गुपतेश्वर महादेव के दर्शन करने के लिए आद्मी पैदा जाता था पैदा लाता था बहुत तकलीफ होता था लेकिन अब बढ़ भागोला जो है रस्ता को बनवा दिया है एतना बनवा दिया है कि गाड़ी पर चखले-चखले आदमी चलाएगा आई देखिए देखिए यह कैमूर पहाडी का पहाड उपरे देख रहे हैं यह पहाड है अगर अकपर पुर्रोहतास हो के आईएगा तो यह पहाड के सिधे खटा-खटा नीचे उतरना पड़ेगा अहम लोग जो है सासा राम हो कर के आए हैं टाटा कमपनी की गाड़ी है नेक्सोन यह पहाड चड़े में हीरो है यह दूगों हमारे और भाई लोग है जो पहाड़े से हैं गारू बेतला नेतर हाट से मजाया गुरू यह हम लोग बाबा गुपतेश्वारनाथ धाम गुफता धाम के सितल कुंड में स्थान करने आये हुए हैं और यह सितल कुंड का मनुरम द्रिस्य है बारिश के समय में यह जर्णा यहां से गिरता है और इस कुंड में आके एंड करता है अब यह हमारे भाई मित्र बंधुगान है जो सितल कुंड में असनान करने से पहले और इस तरह से हमनों गुप्तानाथ पहुच चुके हैं गुप्ता धाम में अधिजार हैं अंदर में बाबा भूले नाथ का दर्शन करने और चलिए आप भी मेरे साथ बाबा भूले नाथ का दर्शन कीजिए यही वो जगह हैं जहां पे अश्क्राइब इस मासूर से चुपने के लिए संकर भगवान इस गुप्ता में चुपे थे चलिए आप भी मेरे साथ बाबा भूले नाथ का दर्शन कीजिए जय बोले चलिए नमस्कार दोस्तो आज मेरी यात्रा गुप्तेश्वर धाम अर्थात गुप्ता धाम के लिए है जो की शीव भगवान का बहुत प्रशीद मंदीर है और यह रोहतास जिल्ला मुख्याले सासा राम से करीब 65 किलोमीटर दूरी पर इस्थित है जो की बिहार राजिय में पढ यहां पहुचने का रास्ता काफी दुर्गम है आज मैं आपको यहां के बारे में सारी जानकारी दूँगा आप यहां पे कब और कैसे जा सकते हैं यहां पे खाने पीने की क्या सुईधाये आपको मिलेंगी और यह गुपा क्यों बहुत ज्यादा प्रशीद है मैं आपको इस बीडियो में सारी जानकारी दूँगा तो क्रिप्या आप इस बीडियो को पूरा देखिए और आप भी मेरे साथ बाबा गुपतेश्वर नात का दर्शन कीजिए हर हर महादेयो अभी मैं करमचट डैम पे पहुच चुका हूँ जो की सासाराम में इस्थित तारा चंडी मंदीर से 47 किलो मीटर दूरी पे है इसी रास्ते से होते हुए मुझे गुपता धाम जाना है और इस डैम से गुपता धाम की दूरी लगभग 30 किलो मीटर है यहां से बन विभाग का रास्ता सुरू हो जाता है जो की सिंगल रूट है सिंगल रास्ता है और यह बना हुआ नहीं है आप सामने देख सकते हैं एक तरफ कैमूर का उच्या पहाड है तो दूसरी तरफ करमचं डैम का मनोरम दृश्य रास्ता बना हुआ नहीं होने के कारण रास्ते में काफी धूल उड़ती है और रास्ता भी काफी खराब है लेकिन मनोरम दृश्य होने के कारण लगभग एक घंटा के सफर के बार आप गुट्ता दाम पहुच जाएगे करमचं डैम आने के लिए सासा रामतारा चंडी मंदीर से लगभग एक किलोमीटर बारा नशी की और बढ़ने पे लेफ्ट हैंड साइड में ही महिंद्रा का शोरूम है उशी के बगल से रास्ता गया हुआ है जहां से 47 किलोमीटर दूर डैम पढ़ता है वैसे गुपता धाम जाने के लिए बहुत सारा रास्ता है बहुत सारे लोग यहां पे पैदल भी जाते हैं यदि आप फोर विलर्श जाना चाहते हैं तो सबसे अच्छा रास्ता यही है आप इसी रास्ते से जाएए अच्छा रहेगा सामने आप करमचं डैम की खुबसू और इसमें बोटिंग की भी सुईधा उपलब्ध है आप यदि चाहे तो यहां पे बोटिंग कर सकते हैं मेरी यह जो यात्रा है फरवारी में महासिवरात्री के दो-तीन दिन पहले की है मैं इसे फरवारी में महासिवरात्री के समय किया था आप देख सकते हैं कुछ आदमी जो हैं सामने से पैदल आ रहे हैं ये सभी पैदल इस यात्रा को पूरा किये थे कुछ उन लोगों का मननत होगा इसलिए वे लोग पैदल ही इस यात्रा को कर रहे हैं और रास्ता पतला संकिर्ण होने की वज़ा से आपको यदि सामने से कोई गाड़ी आती है तो साइड लेने में काफी दिक्कत होता है लेकिन रास्ता अच्छा है बहुत अच्छा तो नहीं है यह जो वहाँ डैम से करमचंड डैम से जो गुपता धाम का लगबग 30 किलो मिटर का जो रास्ता था वो काफी खराब है और यह सामने देखिए काफी खुपसूरत भीव क्वाइंट बनाया गया है आप यहाँ पे सेड के नीचे बैठ कर आप भीव का आनन ले सकते हैं यह सब जो देख रहे हैं काफी बहुत हाइट पे उच्छा पहाड है कैमूर का गाटी है यह कैमूर पहाडी स्रिंखला है और यहाँ से बारिस के दिनों में बहुत खुपसूरत ज़र्णा भी बढ़ता है यदि आप सावन के समय में आएंगे तो खुपसूरत ज़र्णा देखने को मिलेगा रास्ता में लेकिन उच्छमें बारिस के वज़े से यह रास्ता जो है फिसलन भरा हो जाता है रास्ता आप देख सकते हैं खतरनाक ओफ रोडिंग वाला रास्ता है काफी उससमें दिक्कत होता है यदि बाई मिश्टेक आप का फोर विलर जो है दाहिना तरफ गया है तो फिर सीधे यह खाई में गिरने की संभावना रखती है तो इसलिए एववाइड कीजिए उस समय और देख सकते हैं अभी में गुपता धाम पहुच चुका हो यह छोटा मोटा सौप लगा हुआ है जहां से प्रसाद वागेरा खरीच सकते हैं बोजन की भी ब्योस्था है होटल सब बना हुआ है यहां आप प्रसाद खरीच सकते हैं होटल में खाना खा सकते हैं जेनरल खाना मिलेगा खाना का कोई वेराइटी यहां पे नहीं मिल पाएगा ऐसे ही जो है नॉर्मल खाना मिलेगा टैटो अगेरा बनवाने की भी ब्योस्था है यहां पे सस्था में टैटो भी बनवा सकते हैं और यहां जो आप देखे उस जगह से जहां पे गाड़ी पार्ट कीजिएगा वहां से लगबग एक से डेर एक किलोमीटर दूरी पे एक सीतल कुंड है जिसे सीता कुंड भी कहा जाता है वहां पे हम लोग अभी जा रहे हैं असनान करने के लिए मान्यता है वहां पे असनान करके ही वहां से जल लेके संकर भगवान के शिवनीं पे जल चड़ाना रहता है और आप देख सकते हैं डश्क से जो है मेरा बाल जो है सफेद हो शुका है और देखिए काफी भीड है वैसे यहां पे ग्रामीन की ही जैदा भीड रहती है ग्रामीन ब्यक्ति ही जैदा आते हैं सहर के ब्यक्ति उतना आते नहीं है और यहां पे जाना भी काफी डिपिकल्ट है इसलिए उतना और पॉपुलर भी नह जो है टूरिस्ट पे टूरिज्म पे ध्यान ही नहीं दे रही है देख सकते हैं यह सब रास्ता बना देन अच्छा है यह था लेकिन कोई ध्यान ही नहीं है गवर्मेंट का तो काफी मतलब लगेगा आपको कि कोई ग्रामी छित्र में आप चले गए हैं देखिए कैसा डिपिकल्ट रास्ता है इस रास्ता से होते हुए हम लोग सीतल कुंड पहुचेंगे जहां पे हम लोग अस्नान करके वहां से ही जल लेकर संकर भगवान के मंदीर में अंदर जाए चीप राए जी होगा चलिए रिकोर्डिंग करता है अब देख सकते हैं काफी भीड है काफी संख्या में भीड है और अब भी तो यहां से मतलब जहर्णा में पानी नहीं गीर रहा है क्योंकि फरवरी मन्त में गर्मी ही हो गया एक तरश से लेकिन जो है यदि आप सावन के समय में आईएगा तो यहां पर यह जो नदी है यह भी नदी में पानी रहेगा और यह जर्णा भी काफी कुप्सूरत जर्णा रहता है एक बार आया था सावन में उसमें देखा था अभी पा करती आते हैं नहा के अपना कपड़ा वहीं पे छोड़े देते हैं जो कि गलत बात है इसको गवर्मेंट को ध्यान देना चाहिए था कुछ ब्योस्था करना चाहिए था और अब भी हम लोग जल लेकर मंदीर की और प्रस्थान कर चुके हैं कुछ ही दूरी पे हम लोगों का मंदीर है ऐसे ही मंदीर हम लोग पहुँचने वाले हैं काफी भीड है लेकिन महासिवरात्री के दिन और बहुत ही ज्यादा भीड हो जाता है उस दिन जो है जल चड़ाना काफी डिफिकल्ट है उस दिन लेकिन अभी ठीक है ज्यादा भीड नहीं है और गुफा के अंदर प्रोब्लेम भी होती है भीड के वज़ासे अलांकि वहाँ पे ऑक्सिजन के ब्योस्था कल दी गई है लेकिन काफी डिफिकल्ट है वो गुफा के अंदर अभी मैं मंदीर के प्रांगन में पहुच चुका हूँ आप सामने देखे मंदीर का प्रांगन है यह और भी भगवान का मंदीर मुर्ती बना हुआ है लेकिन जो यह विख्यात है जिसके बारे में सभी जानते है वो गुफा के वज़ा से ही है मैं अभी अंदर गुफा के अंदर जाके आपको शिवलिंग का भी दर्शन करवाऊँगा वहाँ के अंदर का जो शिवलिंग है बिल्कुल नेचूरल है देखे अभी हम लोग गुफा के अंदर परवेश कर रहे हैं यहां से शिवलिंग की दूरी तिन्चो तिर्शक फिट है आप देख सकते हैं नेचूरल गुफा है किसी भी तरह का आदमी के द्वारा बनाया गिया यह गुफा नहीं है यहां से तिन्चो तिर्शक फिट अंदर जाने पर संकर भगवान का शिवलिंग है जो की बिल्कुल नेचूरल है और वैसे इस गुफा के बारे में कहा जाता है कि जब भश्मा सूर्ज जो है संकर भगवान से एकस में बरदान मांग लिया था कि वो जिसके सर पे हाथ रखेगा वो भश्म हो जाएगा तो यह जो है वही गुफा है जहां पे भश्मा सूर्ज से बचने के लिए संकर भगवान शिपे थे इस गुफा के अंदर बहुत सारा अलग-अलग दिशा की ओर जाता हुआ शूरंग है जिसे अभी बंद कर दिया गया है जो एक गुफा सीधा गया है सिवलिंग तक वही सिर्फ गुफा अभी चालू है बाकी बाद जो है दिवाल जोड के बंद कर दिया गया है क्योंकि भगवान इसी में चूपे थे और विश्नु भगवान जो है वो मोहिनी का रूप लेकर भश्मा सूर के सामने निरित्य करने लगे और उसे अपने बात में भूलवा कर बात में उल्जा कर उसको खुद के सर पे हाथ रख़वा के भश्म करवाया था जो कि आगे आपको दिख सकते हैं काफी अलग-अलग दिशा में सूरंग भी बना हुआ है और यह सब प्राक्रितिक है किसी ब्यक्ति के द्वारा बनवाया हुआ है यह जगह नहीं है चलिए आगे अभी मेरे साथ दिवाल अगेरा देखिए कैसा बना हुआ है यह सब जो है देखिए यह जो है पत्थल का यही प्राक्रितिक स्यूलिंग है यह खुद से पानी के गिरने के वज़़द से बना हुआ है यह स्रधालू का बहुत ही जैदा भीड होती है यहां पे इसपेसली सुमवार के दिन या फिर सावन के महिना में सावन के महिना में यहां पे कावर लेकर भी ब्यक्ति पहुचते हैं बकसर से यहां पे जल उठाकर कावर स्रधालू गंजो है यहां पे आया करते हैं यह और एक देखिए जो कि खुझ से बना हुआ है वैसे सास भी फुलने लगता है इस गुफा के अंदर ऑक्सीजन होने के बावजूद जो है सरीर से पसीना आने लगता है और लगता है कि बस अब हो गया अब यहां से आगे हम लोग नहीं जा पाएंगे लगता है ऐसा लेकिन कोई दिकत नहीं है आराम से दीरे दीरे जाने पर किसी भी तरह का दिकत नहीं होता है आज भी जो है काफी संख्या में सरधालू आये हुए है और देखिए जो मूँ फाड़के उपर की ओर देख रहे हैं आगे नहीं जाने दिया जा रहा है क्योंकि नहीं तो आगे में भी है एक संकर बगवान का में वहीं हुआ लेकिन यहां से लगबग 50 मीटर और वह अंदर था लेकिन उसको बंद कर दिया गया यहां से अच्छी तरह से मेरा दर्शन हो गया है और आपने भी मेरे साथ हुआ चलिए आपको यदी यह वीडियो अच्छा लगा तो क्रिपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीज deshalb कर दीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजेगा बीडियो को सेर कर दीजेगा इससे मेरा हौसला बना रहेगा मैं आगे भी निरंतर आपके लिए अच्छा अच् पानी टपक रहा है पानी का बुन टपक रहा है देखिए मूँ फार के उपर की और देख रहे हैं यहां पे देखिए यहीं पे जल चड़ाया जाता है तरहाद महादेर बहुती अच्छा और एडवेंचरस जगह है आप एक बार जरूर यहां पे विजिट करें और एक बाद जब विजिट कर लिजेगा तो प्रते साल आप यहां पे आये गई मैं तो यहां तीन साल से कंटीनीव आ रहा हूं फरवरी मन्त में आता हूं महासिरुआत्री के समय आप खुशूरत लोकेशन भी देखिए डैम का लोकेशन है मैं वापस अब घर जा रहा हूं चलिए आपको विडियो अच्छा लगा तो कृप्या फ्लेज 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 मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेजेगा धन्देवाद हर हर महादेवाद